जनपसीतापुर के कसबा सिधवली में चोरी करने के नियत से घर में घुसे चोर को ग्रह स्वामनी ने सूजबूस से कमरे में किया बंद। पुलिस को सूचित कर किया उनके हवाले हम आपको बता दें प्राप्त जानकारी के मताबिक बीती राद महुला संतनगर पूर्वी में किरन यादो निवासी संतनगर कसबा सिधवली के घर में चोरी करने के नियत से एक युवक प्रवेश कर गया और कमरे में छिप गया वहीं ग्रह स्वामनी किरन ने बताया जब वह आधी राद के समय उनके कमरे में कुछ तूटने की आवाज सुनकर उनकी नीद खुल गई कमरे में जाकर देखा तो वहाँ एक चोर चोरी कर रहा था जिस पर उन्होंने बहुत चतुराई से बाहर का दरवाजा बंद कर दिया और अपने घर वालों को बताया साथ वाले लोगों ने बताया चोर घर के ऊपर कांच तोड़ कर घुसा था घर वालों ने जिसकी सुचना 112 नंबर पुलिस को दी पुलिस मौके पर पहुँच कर चोर को हिरासद में लिया आवस्य कारवाही शुरू की है कि अभस है आप अचा है का बंद कर उंद नहीं ना यह हैं फिर प्राज में चोरी भाइबा। किस महुले के निवास्ति हैं शिदावली में ना क्या मामला है आपका अपना मामला अपता है राध बीदी वी रात मंगलवार को शुमित नाम का चोर आया था घर में जो की कमरे में था रात में एक बजे मैंने देखा मुझे शक हुआ कि ऐसा लग रहा है कि जिसे किसी ने अपना च्छाना देखा उपर जाके देखा फिर उसे महां से पता चला कि वह खांच तोड़ की आया है नीच फिर मैंने 112 नंबर पर फोन किया वहां से 112 नंबर की प्लिस भी आई और उसने इसको अरश्ट किया और उसने ताला और तोड़ के कुछ शामान जिसे पायल विश साइड से और उसने चालो हो गया और उसने रात में दो शेव भी खाया थे जो फ्रीज में लगे हुए थे निकाल को लिखाया अच्छा उसके बाद पुलिस आगई तो पुलिस ने क्या कारोई किया पुलिस आई उससे पुश्टाच कि उसने कुछ इस पास बाताया नहीं और वहां से अंधार से लेकि उसको चले गए वहां मुकतमा लिख गया तुमारा मुकतमा लिख गया उसको जेल भेज दिया है ठीक